नमस्कार, मैं dr Ruby Bansal अपने यूट्यूब चैनल पर आपके सामने फिर से कुछ नया कुछ खास लेकर आई हूँ। तो ये मेरी corona की सीरीज़ है, इसमें हमने काफ़ी सारी बातें की हैं corona के ऊपर। मैंने एक वीडियो बनाई थी Oximeter के ऊपर, तो काफ़ी लोगों की क्वेरी आई कि Oximeter कौन सा खरीदना चाहिए और कहाँ से लें। देखिए, ये आजकल बहुत सारे Oximeter अवेलेबल हैं। Oximeter आप कोई भी लीजिए, उसका कैलिब्रेशन या उसकी जो है एक्यूरेसी होनी चाहिए। तो उसके लिए एक बहुत ही अच्छा सा वीडियो है एक Dr S.K. Gupta का, उन्होंने बहुत ही अच्छे से उसको बनाया है कि आप जो हैं Oximeter किस तरह का कैसे चेक करें कि आपका Oximeter ठीक है कि नहीं। तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और मैं आज सिर्फ आपको ये बताना चाहती हूँ कि कौन सी finger सबसे ज़्यादा सुटेबल है आपका saturation देखने के लिए। सबसे जो सुटेबल finger मानी गई है वो है मिडिल finger, जो आपकी पहली से दूसरी finger होती है उसको जो है सबसे सुटेबल माना गया है Oximeter से pulse SpO2 check करने के लिए। अंगूठा और ये बिल्कुल भी सुटेबल नहीं होते हैं आपका Pulse Oximeter ये saturation को देखने के लिए और Pulse Oximeter use करने के लिए। उसका रीज़न है कि जो हमारे डोमिनेंट हैंड की इंडेक्स finger होती है वो जो ब्लड सर्कुलेशन उसका जो उसमें जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो फीडिंग जो उसकी होती है वो डीप पाल्मर आर्कस से होती है, जो कि created from the radial artery, radial artery से जो निकलता है। जो मिडिल finger है ये जो ब्लड है अल्नर और रेडियल दोनों आर्टरी से रिसीव करती है, तो इसमें सबसे अच्छा हायर अच्छा परफ्यूजन होता है मिडिल finger में, जो कि एक्सपेक्ट जिससे हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा SpO2 काफ़ी सही आना चाहिए, एक्यूरेट आना चाहिए, क्योंकि इसकी बहुत बड़ी वैल्यू है जब हम बात करते हैं corona की। क्योंकि अगर आपका SpO2 ठीक से मेजर नहीं हुआ है तो हमें सीवियरिटी ऑफ डिजीज़ का पता नहीं चलता है। जितना भी जो 95% से लेकर 100 तक जो SpO2 अगर रहता है तो मतलब कि आप ठीक हैं, अगर उससे कम हो रहा है तो कंडीशन आपकी जो है you need the doctor's advice. और अगर 90 से कम हो रहा है, 90 है या उससे कम हो रहा है, तो ये एक मेडिकल इमरजेंसी है, तो इसके लिए अपने डॉक्टर के पास तुरंत पहुंचिए। तो ये सब बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आजकल सब लोग Oximeter रख रहे हैं और किसी भी तरह से अगर आपने इस finger में चेक कर लिया तो भी दिक्कत है, आपने ऐसे चेक किया तो भी दिक्कत होगी। तो ये जो सही तरीका होता है कि आप इस finger में चेक करें और ये मिडिल finger जो है सबसे अच्छी मानी गई है SpO2 perfect देखने के लिए। बाकी ये दोनों finger भी जो है अच्छा परफ्यूजन देती हैं, परंतु इसमें सबसे अच्छा परफ्यूजन होता है। दूसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है कि आपके हाथों पर नेल पॉलिश नहीं लगी हो अगर महिला हैं, और या आपने कोई भी रिंग या कोई चीज़ नहीं पहन रखी हो तो उसको भी उतार दें, और नेल पॉलिश है तो वो आपको जो है एक्यूरेसी नहीं देगा, वो आपको रीडिंग नहीं पढ़ सकता है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है जब भी आप अपना एस पी ओ टू चेक करें या Pulse Oximeter का यूज़ करें। तो ये छोटी सी जानकारी हमारे इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देना चाहती थी। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसको लाइक करिए, आपके जो भी कमेंट्स हों मुझे पर्सनली भेजिए, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं उनको भी आप जो हैं का अपने सजेशन बॉक्स में डाल सकते हैं और जिस पर कि मैं उनको आंसर करूंगी और आपको गाइड करूंगी। सो अलर्ट रहिए, तैयार रहिए, corona को हराना है, भारत को जिताना है, तो आपको जीतना ही होगा और उसके लिए प्रिकॉशंस लेते रहिए। धन्यवाद।